वेलकम तो टेकलाइट इंस्टिटूट्स कि इतिहास क्या है क्या है और दूसरा क्यों पढ़ा जाता है क्यों कि वाट इस इस्ट्री और वाइब यार स्टूडिंग अबॉट हिस्ट्री भाई पुराने समय में जो चीजें हो चुकी है उसके बारे में अभी पढ़के क्या कर लेंगे भाई और चूंकि हम तो एक्जाम की तयारी कर रहे हैं तो पुरानी चीजें जो हो चुकी उसको जानकी क्या मतलब क्या फायदा हमको तो देखिए मैं आपको बताऊं कि पुराने समय में ऐसे व्यक्ति हुए हैं ऐसे लोग हुए हैं इतनी विशाल व्यक्तितों वाले व्यक्ति हुए हैं जिनके द्वारा ज कि आपके पास एक ऐसा पद हो आपके पास ऐसा उत्तरदाईतु हो जिसका आप निर्वहन कर सकें और इस अधिकार और उत्तरदाईतु के बीच में आता है एक बहुत महतुपुर्ण बिंदू जो की है निर्णय डिसिजन और इतिहास के बारे में आप पढ़ेंगे तो आप अग्यान है वह आपको बहुत ज्पोट करेगा कि ग mess अ कि अगर हम चानक की की बात करें तो चानक के ने एक पुस्थक स्थी इर्थ। शास्त्र चानक के को कॉटिल्याविष्ट्योंन५ गुप्त के नाम से जाना जाता है इनके दौररा एक पुस्थक लिखी पहीं थी अर चाड़क के हैं उनके त्वारा कहा गया है कि एक कुषल प्रशाशक वही होता है जो अपना कुछ समय अपने इतिहास के अध्याइन में विताए अर्थात एक अच्छे प्रशाशक को अपने इतिहास का ग्用 होना बहुत जादा आवश्चेक है क्योंकि इतिहास का अगर उसे ज्यान होगा तभी वो अपने भविष्ट के लिए रणीजियां तयार कर पाएगा, भविष्ट में आने वाले जो situations है, उस पर अपना निर्णय या अपना decision वो है, दे पाएगा उचित रूप से, तो देखें, इतिहास क्यों पढ़ते हैं, ये इन सारी चीजों के बारे में जानना ही कहलाता है इतिहास, ये सारी चीजें ही इतिहास हैं, और इतिहास के अंतर गएगा हम सिर्प लडाईयां पढ़ेंगे या राजाओं के बारे में पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है, हम बहुत अच्छे से उनकी नीजियों का analysis करेंगे, हमारा जो इतिहास को पढ़ने का point of view रहेगा, वो काफी analytical approach में हम पढ़ेंगे, हमारा जो approach है, वो बहुत ज़्यादा विसलेशन आत्मक रूप में होगा, और देखिये, स्टूरू के कुछ बचार topic आएंगे, जो काफी factual type के topic होते हैं, तो उनमें थोड़ा सा आपको याद करने की जरूरत है, लेकिन उसके बाद से जो इतिहास जब चलेगा, तो मैं आप लोगों को पूरा का पूरा इतिहास कहानी के रूप में बताऊंगा, और उसी रूप में आप याद रखिएगा, ठीक है, तो चलिए, शुरू करते हैं, हम पढ़ने जा रहे हैं भारत का इत बात करते हैं, भारत के नाम करन दे, ठीक है? भारत का भारत का नाम करन, भारत का नाम करन तो तो जब भारत के नाम करणके तो पहले नमबर पर देखेंगे तो जब अगर नहीं हो का मैप मैप कट्रियर कर लीजी अगर हम भारत के बाहित करें कुछ इस तरह से इसके बाद से इस तरह से निकल जाता है है और तो ये हैं मारा भारत आयोņका जो आगमन हुआ था वह हुआ था इस वाले वेल्ट में शुरू में ठीक है और चुकिंकि यहां पर सिंधु और उसकी सायक नदियों का बहाव था इस खशेत्र में इसलिए जब शुरू में आरयों को यहां पर आगमन हुआ तो इस जगह को कहा गया सब्थ सेंधव प्रदेश यह वर्तमानता हमारा जम्मू काश्मीर उसके नीचे फिर आ जाएंगे हम पंजाब हर्याना वाला थोड़ा सा क्षेतर और राजस्थान का उत्तरी भाग ठीक है इस तरह से इस क्षेतर को सम्मीलित रुप से कहा गया सब्थ सेंधव प्रदेश वही जब आरे यहां पर आये ना तो आर्या इतने एक शेतर में तो सिवित नी रहेंगे आर्यों का जो विस्तार है वो इस दिशा में भी काफी होने लगा मतलब कुल मिलाकर यह पुर्वी जो गंगात का तठ है वहां तक पहुच गये मतलब वैस्टर गंगा बैंक तक पहुच गये और इस तरह से इस सारे एक शेतर को समिलित रूप से कहा जाने लगा आर्या वर्त आर्या वर्त आर्या वर्त आप लोगोंने कोई पंडित कर आके श्लोक पढ़ना शुरू करता है नो तो आप लोगोंने सुना होगा जंबुदीप भरत खंड आर्यावर्थ भारत वर्ष है तो यह जंबुदीप भरत खंड आर्यावर्थ भारत वर्ष यह सब भारत के ही नाम है तो यह नामों का ओरिजिनेशन कहां से हुआ मैं आपको यह बताने की कोशिश कर रहा हूँ अभी तो शुरू में जब आर्य यहा लेकिन एक जो सरवमानने सिध्धान से उसको हम लेकर चलेंगे अलग-अलग जिहासकारों ने क्या मत दिया है यह हम आगे का विशह यह पढ़ेंगे हम आगे लेकिनी जो सःओंमाननी सिध्धानत है जो कि मैक्स मुलर के द्वारा दिया जाता है उसकेद्वारा यह माना जाता है कि आरियों का आगमन भारत में मधषिया राठा। सेंटर एशिया से हुआ तहां ठीकर एशिया का मधभाया ना वह önओं इनका एंका जो आगमध है भारत में वो हुआ था इनके विस्तार की बात कलें अब कहा से कहां तक इनका विस्तार है आरेयों का तो देखिए उपर मैं कश्मीर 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 के पॉर टॕ के नौर्फन राजास्थान मतलब उत्तरी राजिस्थान इधर अफगानिस्थान इधर अफगानिस्थान तक फेला था और इस साइड पर वेस्टन गंगा बेंग्यापूर्वी गंगा तक तक यह जो हमारा आर्य जो सब्वेता है वो फैल हुई थी तो इस तरह से भारत के दो हमने देखे सब्त सेंधाव प्रदेश और आर्या वर्थ ठीक है चलिए अगले नाम उपर फोड़ा विचार करते हैं अज़ा में सब्वेता के समय की बात कर ली ऐसंध्या ने काफी लोगों की सब्वेता मानी जाती है पाद मात करेंगे महाभारत का के समय की तो महाभारत के समय आप लोगों ने अगर महाभारत देखी होगी या पढ़ी होगी तो आप लोगों को पता होगा एक महाजनपत था कुरू अभी परतमान में जो हमारा हर्याना हर्याना वहां पेक कुरुक्षेत्र नाम की जगह है और वही कुरुक्षेत्र उस समय क कुरु महाजन्पत हुआ करता था और वही कुरु जो महाजन्पत हैं वहां परववंश का शाषन था और उस वंश के एक उत्तरा दिकारी थे जिनका नाम था कि दुश्यन्त कि इनकी पत्नी का नाम था शकुंतला और इन्हीं दुश्यन्त और शकुंतला का एक महाप्रतापी पुत्र था जिसका नाम था भरत कि भरत कि आप लोगों ने एक फोटो दिखी हुई कहीं कहीं पर लगी हुई एक छोटा सा बच्चा होता है बच्चा और वह बच्चा ना इसी गोद में देके शेर जो होता है उसका दांद गिन रहा होता है एक्जेक्ली यह वही भरत है तो राजा दुश्यंत और राणी शकुंतला का पुत्त था भरत और ऐसा माना जाता है कि इन्हीं भरत के नाम पर इनके भरत की जो विशेश्टाएं हैं भरत का जो पराक्रम हैं उसको देखते हुए इन्हीं भरत के नाम पर हमारे देश का नाम भारत वर्ष रखा गया जैन मानेता की बात करें तो जैन मानेता की बात करें तो जैन की अनुसार जैन धर्म के पहले तीर्थंकड थे जिनका नाम था रिशवदेव रिशब देव और रिशब देव के दो पुत्र थे दो पुत्र एक का नाम था गूमतेश्वर गूमतेश्वर और ये देखिए अभी भारत की सबसे बड़ी मूर्ती किसकी है तो स्टेचू आफ यूनिटी सादूबे टाइलेंट पर सर्दार वाल्ला भाई पटेल की प्रतिम है लेकिन जब तक वह नहीं बनी थी भारत की सबसे बड़ी मूर्ती होने का जो स्रेय है वह प्राप्त था गूमतेश्वर की प्रतिमा को जो की करनाटक के स्रमण बेल गोला नाम के स्थान पर है ठीक है तो यह हो गए गूमतेश्वर इनके एक पुत्र थे वहीं इनके दू अब अगले पॉइंट पर चलते हैं कि हिंदुस्तान कि हिंदुस्तान नाम कैसे पढ़ा भारत था तो भारत में जब फॉर्स्ट फॉरेंड इन्विजन हुआ या इसे ही परसम विदेशी आक्रमण भी कहते हैं तो भारत में परसम विदेशी आक्रमण इंगे तो हुआ फारसी लोगों का या इन्हें अंग्रेजी में हम पर्शियंस कहते हैं वर्तमान में इरान की लोग होते हैं यह वर्तमान का जो इरान है उसे हम पहले फारस कहते थे या पर्शिया कहते थे मूवी भी देखी होगे आप लोगों ने प्रिंस आफ पर्शिया यह पहला करता है यह यह अपने आप एक फैक्ट है ना याद रखिएगा भारत में पहला विदेशी आक्रमट हुआ था फार्सियों का और इसमें भी जिसने आक्रमण किया था उसका नाम था कैसे दारा विद रथम या इसे ही अंग्रेजी में में आप डेरिस फर्स्ट भी कहा जाता है तो देखे अब यह जो लोग थे न यह सिंदु नदी को इंदू-इंदू कहते थे आप और इस तरह से इनके इंदू बोलने न जो है यह पढ़ गया भारत का, अब यह बोले इंदू-नदी आएंगे इह उपर से अगे आखर मान को वैंदू-दी नावह हिनते शुदा भी की पढ़ गया तो अल्टिमेटली कहने का यह मतलब है कि हिंदुस्तान नामा में किस ने दिया तो हमें इरानियों ने या फार्सियों ने दिया था याद रखिएगा ठीक है चलिए नेक्स्ट देखते हैं यह उपर मिटा रहुना है लेकि आपना लिखना शुरू मत कर दीजेगा फटाफट नोट्स बनाना है यह हैबिट नहीं होनी चाहिए आपकी आपका एप्रोच यह होना चाहिए कि आप एकदम शान दिमाग से एकदम काम होके पहले पूरी क्लास को देखें जितनी चीजें आप देखकर ग्रैब कर सकते सब्सक्राइब कीजिए ज्याद है तो इस चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा चलिए नेट्स के हम बात करते हैं फॉर्थ सौरी फिफ्थ तो फिफ्थ है हमारा इंडिया तो जैकि हिंदुस्तान नाम पड़ा था प्रसम विदेशी आक्रमण से फर्स्ट फॉर्इन इंवेजन से वहीं इंडिया जो हमारा नाम है यह पड़ता है second foreign invasion या जुटिय विदेशी आक्रमन ठीक है जुटिय विदेशी आक्रमन से हमारा जो नाम है वो इंडिया पड़ता है क्यों? क्योंकि जुटिय विदेशी आक्रमन हुआ था सिकंदर का जिसे सिकंदर महान या Alexander the Great कहा जाता है इनका आक्रमण हुआ था इंडिया में यह बेसिकली भिलाउन करते थे ग्रीस या इसे युनान भी कहते हैं थीक है तो दो द्विती विदिश्ट्री आक्रमण किसका वा था भारत में यूनानियों का वह था या ग्रीस लोगों का वह था इंड़ीक्स कहा जाता जैने ना और आकरमन करता कौन थे तो थे हमारी सिंगंदर अलेक्जंडर ग्रेक्ट इनके द्वारा जब आक्रमन किया जाना था तो जो सिंधु नदी थी उनको यह इंडस कहती थे इंडस इनकी वेकैबलरी में ही सवशब्द नहीं होता तो सिंधु यह बोड़ी नहीं पाते थे तो यह इंडस कहते थे उसे और उसी इंडस के कारण हमारा जो देश है उसका नाम इंडिया पड़ा ठीक है तो इस तरह से कुछ भारत के नाम थे हमने रेखा आर्यावर्थ जंग और उसके बाद सब्सक्राइब प्रदेश भारत वर्ष फिर हिंदुस्तान और इंडिया इस तरह से भारत के पांच नामों पर हम बात कर ली यह लेकिन देखिए बात करते हैं समराठ अशोग की अशोग तो समराठ अशोग के जो भी लेक हैं इंस्क्रिप्शन्स जो हैं समराठ अशोग के उसमें हमको देखने को मिलता है इस ख्षेत्र का एक और नाम वो है जम्बू द्वीप जम्बू द्वीप देखिए अगर समराठ अशोग की बात करें तो समराठ अशोग के अभी लेकों को सबसे पहले 1837 में James Princip के द्वारा पढ़ा गया था याद रखेगा 1837 में James Princip के द्वारा समराथ अशोक के अभिलेखों को पहली बार पढ़ने में सफलता हासिल की गई थी और समराथ अशोक के इंस्क्रिप्शन के अगर हम बात करें इसमें हमको हमारे देश का नाम या इसक्षेद्र का नाम जम्गुद्वीद देखने को मिलता है इसके अलाबा अगर हम Chinese ट्रेवलर्स की बात करें या फिर चीनी यात्री तो चीनी यात्रियों की पुस्तकों में इसक्षेद्र का क्या नाम मिलता है तो वो है यिन तू यिन तू और ये यिन तू हमको Chinese चैवलर्स या चीनी यात्रियों के जो लिखे गए जो पुस्तकें है उस पर नाम मिलता है उस समय कई चीनी यात्री आते है वेंसांग, फायान तो इन लोगों की अगर पुस्तकों की बात करें तो उसमें हमको लेखने को मिलता है यिन तू ये शब्त तो इस तरह से ये भारत के नाम करन पर हमने बात की कि भाई भारत क्या क्या नाम है किस की समय में किनके किनके द्वारा क्या क्या नाम रखा गया इतनी बाते क्लियर हुई ये तो हमने भारत के नामकरण पर बात की अब हम देखते हैं कि हमारा इतिहास को पढ़ने का अप्रोच कैसा होगा किन-किन सेग्मेंट में बाट कर हम जो हमारा इतिहास है भारत का इतिहास है उसको पढ़ने वाले हैं यह भारती इतिहास और भारती इतिहास को बेसिकली बाटा जाता है तीन भागों में तीन है पहड़ा जाएगा प्राग इतिहास इक खाल काल या इसी को प्रागयतिहासिक काल को प्री हिस्टॉरिक पीरियड भी कहते हैं इसके बाद आता है अध्यतिहासिक काल अध्यतिहासिक काल इसे कहा जाता है प्रोटो हिस्टॉरिक पीरियड उसके बाद आता है अध्यतिहासिक का अध्यतिहासिक काल जिसे हम हिस्टॉरिक पीरियड के लाम से जानते हैं तो भारत का इतिहास तीन भागों में दिमार्ग में बैठाते चलिया तीन भाग प्राग इतिहासिक काल प्री हिस्टॉरिक पीरियड फिर आध्यतिहासिक काल आता है और आध्यतिहासिक के बाद आता है एतिहासिक काल इस तरह से तीन भागों में हम भारत का जो इतिहासिक से उसको बाट कर पढ़ते हैं प्रागय थी घासिक केंतरगत हम क्या पढ़ंती तो प्रागय थी घासिक काल केंतरगत हम पढ़ने वाले हैं पाशाण काल पाशाण काल या स्टोनेज्ड आतए तीह थी सिंधु घाटी सभ्यता इंडस्वैली सिविलाइजेशन या सिंधु घाटी सभ्यता देखें पाशानकाल प्रागयति यह सिंधु घाटी सभ्यता देखें पाशानकाल और पाशानकाल में देखें अब किस पाशानकाल को भी हम तीन भागों में डिवाइड करके पढ़ने वा पूरा पाशानकाल उसके बाद मध्य पाशानकाल और फिर उत्तर पाशानकाल पूरा पाशानकाल उत्तर पाशानकाल मध्य पाशानकाल तिक देखें इसके टाइम पिरेट के हम बात करें तो जब से मानों का प्रारम्भ हुआ है प्रार्म तब से लेकर 10,000 BC तक के आएगा पुरा पाशान काल उसके बाद मद्य पाशान काल की बात करें तो 10,000 से पच्पन सो बीसी गया जाएगा उसका उत्तर पाशान काल जो है ये पच्पन सो से लेकर 3,000 BC तक आएगा हमारा ठीक इसके बाद सिंदुगाटी सब पड़ेंगे और एतिहासिक काल देखिए यहाँ पर BC BC से आप क्या समझते हैं तो यह BC किस चिड़या का ना है तो आप जो सोच रहे हैं न वाला BC बिल्कुल नहीं है ठीक है यह BC का मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट देखिए जैसे जो जिससक्राइस्ट थे न या इसा मसीज इनको कहते हैं इनके जन्म को अगर आप जीरो मान के चलें तो इससे पहले का जो भी समय हैं वो वह करते हैं विफोर क्राइस्ट में और इनके बाद का जो समय है वह हम एडी में काउंट करते हैं हिंदी में इसे ही इस आप पूरू कहते हैं और इसे इसी कहते हैं ठीक है यह चीज़ आप ध्यान में रखिएगा तो इतनी बाते हो गई अब देखिए यह जो हमारा एतिहासिक काल है इसको भी हम तीन भागों में बाट कर लेकर चलेंगे देखिए इसमें हम पढ़ेंगे प्राचीन भारत फिर मद्यकालीन भारत उसके बाद हम पढ़ेंगे आधुनिक भारत यह प्राचीन भारत में पढ़ेंगे भारत में राज ऊच्छों को कि तर्ष से होता है फिर किस तरह से अलागालाग oldा वां बोखी विदेशी आंक्रमट उनानी पराचीन देखिए लोग धिन ने लूकों के उसके बाद मुगनों के बारे में पढ़ेंगे, मराठाओं के बारे में पढ़ेंगे और इस तरह से मद्यकालीन भारत को क्राउस करती हुए, हम जब आधुनिक भारत में जाएंगे तो किस तरह से यूरोपी कमपनियों का भारत पर शाषन होता है, आक्रमन होता है, इस बारे से तरीके से step by step कवरब करते हुए चलेंगे एकदम कहानी के रूप में पढ़ेंगे और 1947 के बाद हुई कुछ महत्पुन घटनाओं पर भी हम चल्चाप करेंगे तो यह एक हमारा ओवर्वियू है कि हम भारती इतिहास को किस तरह से पढ़ने वाले हैं तो यह एक इंट्रोड झाल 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